आज मैं आपके लिए जो डाई लेकर के आई हूँ वो जटपट वाली डाई है जटपट जिन लोग के बाल जो लोग रिफ्टी या मतब फिफ्टी के ऊपर वाले जो लोग है जिनके बाल बहुत ज़ादा वाइड हो गए है अभी और डेफिनेटली वाइड बाल तो किसी महं कमिकल नहीं होता है और यह हरबल डाई है लेकिन बाल काले होते हैं तो घूला जो तो तो इसमें ऐसी जिए वह हो तो इसलिए मैं आज कि जो मेरी डाई है मैं समें बहुत ही चीज मिलाने वाली हूं यह देखिक मेरी गांदी आशम की कि यह लोग पूश्टेंग ऑप उनला पड़लवास ऐसा बड़ाई क्षग今 गोड़ में हूं वही जासे फाई कि दा नान्स सब्सक्राइब अब जाता है और इसको क्या है मैं निकाल करके रखा है यह वाली देखिए अंदर से ऐसे से तीन पैकिट आते हैं इस टाइप के और इसका डबा ऐसा होता है और खादी की बहुत सारी महंदी आती है किसी किसी से तुबाल बिल्कुल भी ब्लैक नहीं होते हैं तो मैंने खादी की दो-तीन में जो मेहंदी हैं वो ट्राइ की हैं और जब मुझे लगा कि जिससे एकदम जैट ब्लेक कलर आता है तो यह ही वाली डाई है तो यह अच्छली जो खादी के स्टोर होते हैं वो यह वहां मिल जाती है और इस टोर हर शहर में होता है हर जगे होता ह तो अगर हो सकता है आपके शहर में ना हो तो आप आस-पास कहीं कीजिए सर्च कीजिए गूगल पर क्योंकि यह आपको उन-लाइन तो पता नहीं मुझे मिलेगी कि नहीं मिलेगी और लेकिन यह आपको ऐसे स्टोर में बहुत मिल जाती है यह वाली और यह वाली ही डाई को दिखाने वाली हूँ इसमें मैंने अपनी दो-चार जो मेरी हबस हैं मैंने आवला और इसमें मैंने शिका काई और गुढ़ल के पत्ते फूल और कलोंजी यह सब का मैंने इसका पानी बना करके रखा है ताकि यह आपके बालों को बिल्कुल भी हाम ना करें और इन सब च आपके बालों को बहुत जादा यह वाली डाई आपके बालों को इस पानी के साथ एड़ होने के बाद पूरा पूरा उटेक्ट करें तो बहुत अच्छी डाई है अब इसको क्या करना है इसको पानी पो इसमें मिला देना है यह एसी थोड़ी ऊठ़ जाती यह थोड़ी रहती है पाने के उपढ़ तो इसको क्या करना है आपको थोड़ा चलाना है क्योंकि अगर से आपको चला यह पाने की ओपर यह एगी और फिर ये क्या होता है, इसको 10 मिनट के बाद लगाना होता है, जैसे अभी मैंने पानी डाला, आपको एकदम चला के ऐसे नहीं लगाना है, क्योंकि ये नीचे बैड़ जाती है, इसको पानी सोक लेती है, तो फिर से आपको पानी डाल करके फिर आपको इसको रेडी करना है कि कि क्योंकि ठोड़ी जैसे इंडिको पॉ시デर होता है ना नीचे बैठ जाता है पानी तो वैसे यह भी होती है सीन चीज्च आपके बालों को बहुत जादा सॉफ्ट बनाता है इतना जादा सॉफ्ट बनाता है कि आपको कोई भी डाई आपके बालों को बिल्कुल हाम नहीं करेगी आपके बालों को बहुत जादा सॉफ्ट मनाएगी आपके बालों को बहुत जादा ब्लैक मनाएगी और बहुत ही एच suggest करूँगी कि जैसे जैसे मैंने इसको ready किया है अगर आप उस तरीकी से लगाते हों तो आपके बारों को ये हम नहीं करेगी लेकिन मैं आपको फिर भी बोलूँगी कि आप इसको जल्दी मत लगाए दो से तीन महीने में एक बार लगाए ताकि आपके बार अगर आपको लग ये सब चीज़े जो मैं डालती हूं मैं हमेशा आपको उस चीज का solution भी देती हूं साथ में उसको मैं सोचनी हूं कि कोई चीज मैं ऐसी आपको ना बताऊं जिससे कि आपको कोई भी नुकसान हो तो उस चीज को repair करने का काम जो चीज आपको हम करने वाली है जो डाई आपक अश्छा तरीका तो मैंने आपको बताए अपनी वीडियो में पहले भी बताया है पिछली वीडियो में देखना आप तो जिन लोगों को अपीछब ने में प्रब्लम हो जाती है वह उस तरीके से लगाई जैसे मैंने अपको बताया है एक बόटल लाती कलर वाली आज कर दो पीचे के तोड़ी रह जाते हैं तो उसमें थोड़ी सी प्रोब्लम हो जाती है फिर पूरे बालों में अच्छे से लग जाएगी तो यह डाई बहुत अच्छी है और अगर आप इसको कमेज वाले भी लगाना चाहें तो इसको मैं सजेस्ट करूंगी कि जिस तरीके से मैंने बताए इस तरीके से लगाई है और दो से तीन महीने में लगाइए एक बार और बाकी जिन लोगों के बाल काफी वाईट हैं फिफिर्टी के उपर वाले हैं बाकी बाकी बालोंdat में फिर्श के बालों लगा बाकी पूरे को रूट से वह भाइट होने ही नहीं रहें आपके बालों को रूट से भी 手ल् Colleen ही रखती है One Tao हम उतरता है कि अपके ह्लगा